ये है हमारे stock market crash course का पार्ट थ्री। पार्ट वन में हमने आपको stock market के बेसिक्स के बारे में समझाया था। पार्ट टू में हमने आपको समझाया था कि stock market से पैसे कमाने के कौन-कौन से तरीके होते हैं, और इस पार्ट में हम समझेंगे कि अगर आपको पैसे कमाने हैं तो आपको एनालिसिस stock market में कौन-कौन से करने होते हैं और उसको करने का तरीका क्या होता है। तो देखिए, stock market में बेसिकली हमें तीन तरह के एनालिसिस देखने को मिलते हैं। एक होता है फंडामेंटल एनालिसिस, जो कि जनरली तब किया जाता है जब आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना चाहते हैं। यानी अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं तो वहां पर आप फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं स्टॉक का, जिसमें आप उसके बिजनेस को एनालाइज करते हैं, उसके जो फाइनेंशियल्स होते हैं उनको एनालाइज करते हैं, इसके अलावा उसका वैल्यूएशन एनालिसिस किया जाता है। ये सब कुछ हम फंडामेंटल एनालिसिस के अंदर करते हैं और ये लॉन्ग टर्म के लिए शेयर जब बाय करना है तभी करना होता है। दूसरे तरीके का जो एनालिसिस होता है वो होता है technical analysis. उसमें हम एक स्टॉक के चार्ट को एनालाइज करते हैं। ये जो चार्ट होता है ये बेसिकली एक शेयर की प्राइस होती है। तो इस प्राइस में क्या मूवमेंट्स आए हैं उनको जब हम एनालाइज करते हैं तो उसको technical analysis कहा जाता है। और इसके अलावा तीसरे तरीके का जो एनालिसिस होता है वो होता है डेटा एनालिसिस, जिसमें हम अलग-अलग तरह के डेटा को पढ़ते हैं। जैसे अगर हमें ऑप्शन Trading करनी है तो वहां पर हम ऑप्शन चेन को एनालाइज कर रहे हैं, तो ये एक डेटा है, हम उस डेटा के बेसिस पे एनालिसिस कर रहे हैं। तो इस तरीके से stock market में स्टॉक्स को एनालाइज किया जाता है। अब देखिए, ये तीनों जो एनालिसिस हैं ये बहुत ज़्यादा वास्ट है, तो इस लेक्चर में हम technical analysis को सीखने वाले हैं। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम फंडामेंटल एनालिसिस को सीखेंगे। तो सबसे पहले technical analysis की बात करें तो मैंने आपको बताया कि technical analysis में हम क्या करते हैं। हम इस तरीके के जो चार्ट्स होते हैं उनको एनालाइज करते हैं और उसके बेसिस पे ये पता करने की कोशिश करते हैं कि यहां से प्राइस ऊपर जा सकती है या फिर नीचे जा सकती है। Technical analysis जनरली तब किया जाता है जब आपको स्टॉक में Trading करनी होती है या फिर शॉर्ट टर्म के लिए आप किसी स्टॉक को बाय करना चाहते हैं, तो वहां पर technical analysis इंपॉर्टेंट होता है। वहां पर फंडामेंटल एनालिसिस का कोई काम ही नहीं है। मान लो अगर आप इंट्राडे Trading कर रहे हैं तो आपने आज शेयर को बाय करना है, आज के आज ही सेल कर देना है। तो ऐसे में उस कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे हैं, उसका वैल्यूएशन क्या है, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए क्योंकि हम उस स्टॉक में Trading कर रहे हैं तो ये इंपॉर्टेंट है कि भाई आज इस स्टॉक में क्या होने वाला है, आज इसकी प्राइस ऊपर जाने वाली है या फिर नीचे आने वाली है। तो technical analysis को समझने के लिए सबसे पहले हम इन कैंडल्स को समझते हैं, उसके बाद धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे। लेकिन अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में सीखना चाहते हैं या इस हमारे फ्री कोर्स का नेक्स्ट लेक्चर देखना चाहते हैं तो इसके लिए कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर इस वीडियो में पंद्रह सौ कमेंट्स आते हैं तभी हम इसका नेक्स्ट लेक्चर लेकर आएंगे, तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर करना। तो ये जो कैंडल्स होती हैं ये बेसिकली दो तरह की होती हैं, एक होती है ग्रीन कैंडल, दूसरी होती है रेड कैंडल।
अब अगर आप पुराने टाइप के कोई चार्ट्स देखेंगे तो वहां पर आपको ये ग्रीन एंड रेड की जगह पे व्हाइट एंड ब्लैक कैंडल देखने को मिलेगी। व्हाइट कैंडल आपकी ग्रीन कैंडल होगी और जो रेड कैंडल होगी वो आपकी ब्लैक कैंडल होगी। तो ये आपको क्लियर हो गया कि कैंडल बेसिकली दो तरह की होती हैं, लेकिन ये कैंडल बनती कैसे हैं ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, एक जो कैंडल होती है ना वो हमें बताती है कि उस Time Frame में शेयर की प्राइस में हुआ क्या था। यानी मान लीजिए अगर ये जो कैंडल है ये एक घंटे की कैंडल है, तो ऐसे में ये पूरी जो कैंडल है ये हमें बताएगी कि उस एक घंटे में शेयर की प्राइस किस तरीके से मूव की थी। तो ये बेसिकली हमें कैंडल से पता चलता है। तो अब वो कैंडल हमें बता क्या रही है, मान लीजिए हमने माना कि ये एक, एक घंटे की कैंडल है, तो हमें ये क्या बता रही है? तो हमें ये बता रही है कि अगर ये ग्रीन कलर की कैंडल है, अभी मैं ग्रीन की बात कर रहा हूं, रेड की बात फिर करेंगे। अगर ये ग्रीन कलर की कैंडल है तो इसका मतलब है ये हमें बता रही है कि जो शेयर की प्राइस थी उस एक घंटे की शुरुआत में यहां पर ओपन हुई थी, यानी जो प्राइस थी वो उस टाइम पर यहां पर थी। मान लीजिए ये एक सौ दस रुपए है, तो एक सौ दस रुपए पे इस टाइम पर प्राइस थी जब उस एक घंटे की शुरुआत पे प्राइस ओपन हुई। अब एक घंटा शुरू हुआ है अभी, अब इस बीच क्या होगा, प्राइस बढ़ेगी बढ़ेगी बढ़ेगी, गिर भी सकती है। लेकिन यहां पर क्या हुआ, यहां पर प्राइस बढ़ी है तभी ये ग्रीन कलर की कैंडल बनी है। लेकिन इस एक घंटे में हुआ क्या है ये हमें ये ग्रीन कैंडल बता रही है। तो मान लीजिए प्राइस यहां पर ओपन हुई है और जो प्राइस है वो एक सौ दस रुपए की थी। इसके बाद हो सकता है कि अभी एक घंटा बढ़ना शुरू हुआ है ना, प्राइस थोड़ा सा नीचे आई हो, यहां पर प्राइस नीचे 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 आई और इस जगह पर उसने अपना लो बनाया जो कि हंड्रेड रुपीज था, मतलब एक सौ दस रुपए से प्राइस घटकर सौ रुपए तक आ गई। तो ये उसका लो पॉइंट था। अब इसके बाद हो सकता है कि प्राइस वापस से रिकवर करी, रिकवर करने के बाद जो इसका एक सौ दस वाला पॉइंट था इससे भी ऊपर जाने लगी, बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई और बढ़ते बढ़ते इस एक ही घंटे के अंदर जो प्राइस थी वो एक सौ तीस रुपए तक चली गई। लेकिन अभी एक घंटा खत्म नहीं हुआ है, इसके बाद प्राइस थोड़ा नीचे आती है आती है आती है आती है और यहां पर एक सौ बीस रुपए पे जाके क्लोज हो जाती है। तो यहां पर हमें इस कैंडल को देखकर ही समझ आ जाएगा कि प्राइस सबसे पहले एक सौ दस रुपए पे ओपन हुई थी, उसके बाद प्राइस थोड़ा नीचे गई और सौ रुपए तक आई जो कि उसका लो था। इसके बाद प्राइस ऊपर गई और हाई उसने कहां पे बनाया, एक सौ तीस का बनाया और उसके बाद प्राइस क्लोज कहां पे हुई है, एक सौ बीस पे हुई है। और क्योंकि इस पूरे एक घंटे में प्राइस बढ़ी है, आप देख सकते हैं कि ओपन तो एक सौ दस रुपए पे हुई थी, क्लोज एक सौ बीस रुपए पे हुई है, यानी प्राइस बढ़ी है, इसलिए ये ग्रीन कलर की कैंडल बनी है। अगर प्राइस घटती तो क्या होता वो हमें रेड कैंडल में पता चलेगा। तो यहां पर ये जो ग्रीन कैंडल है, इन शॉर्ट अगर आपको बताऊं तो इसकी जो ये पतली सी डंडी होती है इसको हम विक कहते हैं। जो अपर विक होती है यानी कैंडल के ऊपर बनी हुई जो विक होती है वो हमें बताती है कि उस प्राइस का जो हाई पॉइंट था वो कहां तक गया था।
एक कैंडल की जो लोअर विक होती है, यानी कैंडल के नीचे जो विक होती है, वो हमें बताती है उसकी जो लो प्राइस थी वो कहाँ पे थी। और इसके अलावा हमें कैंडल बताती है कि उसकी प्राइस ओपन कहाँ पे हुई थी और क्लोज कहाँ पे हुई थी। लेकिन रेड के केस में ये बदल जाता है। देखिए हाई तो यहीं पर बना है, लो यहीं पर बना है, लेकिन इस केस में प्राइस जो थी वो ओपन हुई थी इस पॉइंट पे। मान लीजिए ये एक सौ दस रुपए की प्राइस थी, इसके बाद प्राइस हो सकता है बढ़कर एक सौ बीस रुपए तक गई, उसने अपना हाई ये बनाया, लेकिन उसके बाद प्राइस गिरती गई, गिरती गई, गिरती गई और यहां पर मान लेते हैं कि उसने नाइन्टी रुपीस का अपना लो बनाया, लेकिन जब एक घंटा बंद हुआ उस टाइम पर जो प्राइस थी वो यहां पर जाके क्लोज हुई, जो कि मान लेते हैं हमारा सौ रुपये था। तो प्राइस एक सौ दस पे ओपन हुई थी इस एक घंटे में और सौ रुपए पे जाके क्लोज हुई है, इसलिए ये एक रेड कैंडल बनी है, क्योंकि इस Time Frame में आप देख सकते हैं कि प्राइस गिरी है। तो ये बेसिकली हमें कैंडल से समझ आता है। तो ये एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन था कैंडल्स का, जो कि बताना बहुत ज्यादा जरूरी था। तो अब आपको कैंडल्स क्या होती हैं ये समझ आ गया है। तो अब चलिए चार्ट को समझते हैं। तो अब आपको ग्रीन एंड रेड कैंडल होती क्या है ये आपको समझ आ गया है। तो ये जो चार्ट है इसको पढ़ना आपके लिए आसान है। आपको दिखाई दे रहा है रेड कैंडल बनी है, मतलब इस टाइम पीरियड में प्राइस गिरी थी। यहां पे रेड कैंडल बनी है, प्राइस गिरी थी। यहां पे प्राइस बढ़ी थी, यहां पे प्राइस गिरी थी, यहां पे बढ़ी थी, यहां पे बढ़ी थी, यहां पे गिरी थी। आपको दिखाई दे रहा है जहां जहां पे रेड कैंडल बन रही है वहां पे प्राइस गिरी है, जहां जहां पे ग्रीन कैंडल बन रही है वहां पे प्राइस बढ़ी है। और ये कितने Time Frame की कैंडल है इसके लिए यहां से हम खुद का Time Frame सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अभी हमने पांच मिनट का Time Frame सेलेक्ट कर रखा है, मैं इसको सेलेक्ट करके कर देता हूं एक दिन का। अब जैसे ही मैं वन डे का Time Frame सेलेक्ट करता हूं तो यहां पर मेरे सामने एक जो कैंडल आई है, मैंने यहां से Time Frame सेलेक्ट किया है, मैं एक साल का भी एक Time Frame सेलेक्ट कर सकता हूं। तो अब यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक साल की जो कैंडल सेलेक्ट कर रखी है, तो अब इसमें एक जो कैंडल है वो हमें पूरे साल में शेयर की प्राइस में क्या हुआ था ये बता रही है। अब क्योंकि ये ग्रीन कलर की कैंडल है तो इसका मतलब साल के शुरू होने से अभी तक जो मार्केट है वो ओवरऑल बढ़ा है, इसीलिए ये ग्रीन कलर की कैंडल है। जिसमें अगर हम जानना चाहते हैं कि सबसे हाई कहां पे था तो आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो इसकी अपर विक है उसका जो टॉप पॉइंट है वो हमारा हाई है, जो इसकी लोअर विक है वो हमारा क्या है, वो हमारा लो पॉइंट है। और प्राइस ओपन कहां पे हुई थी, जब साल की शुरुआत हुई थी, जो यहां पर जहां पे इस कैंडल की बॉडी है। और प्राइस क्लोज कहां पे हुई थी, जहां पे इस कैंडल की बॉडी अभी ऊपर पर है, वहां पे प्राइस अभी चल रही है। ये हमें इस कैंडल को देख के पता चल रहा है। अब ऐसे ही अगर आप एक दिन का देखना चाहते हैं या एक महीने का Time Frame में देखना चाहते हैं तो यहां से आप एक महीना सेलेक्ट कर लीजिए। अब इस महीने क्या हुआ है, हमें दिखाई दे रहा है कि भैया इस महीने तो रेड कलर की कैंडल बनी है, इसका मतलब इस महीने ओवरऑल जो मार्केट है वो गिरा है। और इससे पहले महीने भी रेड कलर की कैंडल बनी थी, यानी इससे पहले महीने भी ओवरऑल जो मार्केट था वो गिरा था, जो कि हमें यहां पर दिखाई दे रहा है। अब महीने के बाद अगर हम एक हफ्ते की कैंडल देखना चाहते हैं तो यहां से हम वन वीक सेलेक्ट कर सकते हैं। इस हफ्ते क्या हुआ है, आपको दिखाई दे रहा है कि इस हफ्ते मार्केट गिरा है। पिछले हफ्ते हमें दिखाई दे रहा है कि एक छोटी सी ग्रीन कैंडल बनी थी, लेकिन उसके बाद चार हफ्ते से मार्केट लगातार गिरा ही था। अब हफ्ते से अगर हम आज के दिन पर निकल कर आएँ तो आज का दिन एक बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, जिसमें हमें दिखाई दे रहा है कि जब आज का दिन ओपन हुआ था तब मार्केट यहां पर था, उसके बाद थोड़ी सी प्राइस ऊपर गई क्योंकि बहुत छोटी सी हमें एक अपर विक देखने को मिल रही है, या कह सकते हैं कि प्राइस जहां पर ओपन हुई थी उसके बाद से मार्केट गिरा और गिरते गिरते यहां तक आ गया था। मतलब 23,825 के लो तक मार्केट आया था और उसके बाद जब मार्केट ने रिकवरी की और जो क्लोजिंग हुई वो 23,925 पे हुई। तो यहां से हमने एक कैंडल को देखकर आज पूरे दिन का हाल समझ लिया। अब अगर आपको देखना है कि पूरे दिन में क्या हुआ है तो आप एक घंटे का चार्ट यूज कर सकते हैं, आप 15 मिनट का चार्ट यूज कर सकते हैं। तो ऐसे में हमें 15-15 मिनट के हिसाब से इन कैंडल्स को डिवाइड कर दिया जाएगा। तो अब हमारे सामने जो कैंडल निकल कर आ रही है वो हमें दिखा रही है कि आज पूरे दिन में क्या हुआ था। आप देख सकते हैं कि जैसे ही जो मार्केट ओपन हुआ था, ये 15 मिनट की कैंडल है, 9:15 पे मार्केट ओपन हुआ होगा और 9:30 पे ये कैंडल जो है हमारी क्लोज हो गई होगी। तो मार्केट ओपन हुआ था हमारा 24,317 पे और सिर्फ 15 मिनट में जो मार्केट था वो 24,000 के आसपास आ गया था, मतलब 300 पॉइंट मार्केट 15 मिनट में ही गिर गया था। उसके बाद जो अगली कैंडल हमारी बनी थी उसमें मार्केट ने नीचे से भी प्रेशर लगाया, ऊपर से भी प्रेशर लगाया, आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद अगली कैंडल, अगले 15 मिनट में क्या हुआ, अगले 15 मिनट में क्या हुआ, ये सब हमें इन कैंडल्स को देखकर समझ आ रहा है। तो आपको समझ आ गया कि किस तरीके से ये जो कैंडल्स हैं उनको देखकर हम मार्केट के हाल का पता लगा सकते हैं। अब इंडिविजुअली एक कैंडल किस तरीके से आपकी हेल्प कर रही है ये तो आपको समझ आ गया है, लेकिन जब हम पूरे चार्ट को देखते हैं तो ये जो चार्ट है ये भी हमें बहुत जानकारी देता है। इसमें सबसे पहला होता है हमें मार्केट किस लेवल तक ऊपर जा सकता है, किस लेवल तक नीचे आ सकता है, इसका एक ठीक-ठाक आइडिया हम इन चार्ट्स को देखकर लगा सकते हैं। और इसके लिए हम यूज करते हैं support & resistance को। अब support & resistance क्या होता है ये भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो देखिए जनरली जब आप एक चार्ट को देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि एक ऐसा लेवल है जहां पर जाने के बाद जो प्राइस है वो बार-बार नीचे आ जा रही है। आप देख सकते हैं कि इस लेवल पे जाने के बाद प्राइस नीचे आ गई, ये जो लेवल था यहां पर जाने के बाद प्राइस नीचे आ गई, यहां पर जाने के बाद प्राइस नीचे आ गई, ये जो लेवल है यहां पर जाने के बाद प्राइस नीचे आ गई। तो एक ऐसा लेवल जहां पर जाने के बाद प्राइस बार-बार नीचे आ रही है तो उसको रेजिस्टेंस कहा जाता है। माना जाता है कि ये एक ऐसा लेवल है जिस पे जाने के बाद लोगों को लग रहा है कि ये जो स्टॉक है ना ये महंगा हो गया है, यहां पे इसे नहीं खरीदना चाहिए। तो इस वजह से एक तो बहुत कम लोग खरीद रहे हैं, दूसरा बहुत सारे लोग बेच रहे हैं, जिस वजह से प्राइस इसके ऊपर नहीं जा पा रही है और इसको हम रेजिस्टेंस कहते हैं। अब इसके साथ साथ एक और चीज होती है, एक लेवल ऐसा होता है जहां पर जाने के बाद प्राइस वापस से बढ़ जाती है। जैसे यहां पर आप देख सकते हैं कि प्राइस इस लेवल के पास आई और यहां से वापस बढ़ गई, प्राइस इस लेवल के पास आई, कई बार ये अपने सपोर्ट को थोड़ा ब्रेक करती है लेकिन वापस से इस लेवल के ऊपर चली जाती है।
तो कई बार आपको देखने को मिलेगा कि शॉर्ट टर्म के लिए उसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया, इसीलिए हमने एग्जांपल सेलेक्ट किया है। लेकिन ओवरऑल आपको दिखाई दे रहा है कि प्राइस जनरली क्या कर रही है, इस लेवल के पास आने के बाद बढ़ जा रही है। तो यहां पर प्राइस आई, इसके बाद वापस से बढ़ गई, यहां पर प्राइस आई, इसके बाद वापस से बढ़ गई, यहां पर प्राइस आई, इसके बाद वापस से बढ़ गई। यानी प्राइस क्या कर रही है, दो लेवल्स के बीच में हमें घूमते हुए नजर आ रही है, एक उसका अपर लेवल है, एक उसका लोअर लेवल है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए एक बहुत अच्छी कंपनी है जिसके शेयर की प्राइस दो हज़ार रुपये रहती है, लेकिन किसी भी वजह से उसकी प्राइस अगर पंद्रह सौ रुपये पे आ जाएगी तो सबको लगेगा ना भाई स्टॉक सस्ता हुआ है, खरीद लेता हूं, खरीद लेता हूं, तो सब खरीदना शुरू कर देंगे। और ये वो लेवल है जिस पर लोग खरीदना शुरू कर रहे हैं, जिस वजह से प्राइस बढ़ रही है। और अगर मान लीजिए जैसे ही उस स्टॉक की प्राइस तीन हजार रुपए के पास जाती है तो जिन लोगों ने पंद्रह सौ में खरीदा था वो भी बेचते हैं, जिन्होंने दो हज़ार में खरीदा था वो भी बेचते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि भाई ये तो तीन हज़ार चलेगी, अब तो पक्का गिरने वाली है, तो लोग बेचना शुरू कर देते हैं। तो जिस लेवल पे जाने के बाद लोग बाइंग शुरू करते हैं उसको सपोर्ट कहा जाता है, जिस पे जाने के बाद लोगों को लगता है कि भैया स्टॉक महंगा हो गया है, वो बेचना शुरू कर देते हैं, उसको रेजिस्टेंस कहा जाता है। तो अब आपने support & resistance को समझ लिया है, तो इस चार्ट को एक बार देखो। इस चार्ट में भी आपको लग रहा है ना कि ये एक ऐसा लेवल है जहां पर जाने के बाद जो प्राइस है वो बार-बार नीचे आ जा रही है। और अगर हम ध्यान से देखें तो ये भी एक ऐसा लेवल है जहां पर जाने के बाद जो प्राइस है वो बार-बार बढ़ जा रही है। यानी ये हमारा क्या हो गया, ये हो गया हमारा रेजिस्टेंस, और ये जो लेवल हो गया ये हो गया हमारा सपोर्ट। तो यहां से हम समझ गए कि support & resistance क्या होता है। मैं आपको बिल्कुल बेसिक चीजें समझा रहा हूं ताकि आपको हर एक कंसेप्ट क्लियर होता रहे। तो आपने देखा कि इस तरीके से support & resistance बन रहा है, लेकिन जिंदगी भर तो प्राइस एक ही रेंज में ट्रेवल नहीं करती रहेगी ना। एक ना एक टाइम आएगा कि प्राइस इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर चली जाएगी या इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आ जाएगी। तो अगर प्राइस किसी लेवल को ब्रेक करके ऊपर चली जाती है तो माना जाता है कि यहां से अब इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया है तो अब प्राइस बढ़ने के चांसेस होते हैं। और अगर उसने अपने नीचे वाले लेवल को ब्रेक कर दिया है यानी सपोर्ट को ब्रेक कर दिया है तो उसके बाद प्राइस के तेजी से गिरने के चांसेस होते हैं। तो अभी आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो चौबीस हजार का लेवल था मार्केट का वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, और उसके बाद जैसे ही वो लेवल ब्रेक हुआ ना तो उसके बाद मार्केट बहुत तेजी से गिरा था। और अगर कभी मार्केट इस लेवल के ऊपर जाता है तो वहां पर वो बहुत तेजी से बढ़ भी सकता है। तो हमें support & resistance से क्या समझ आ रहा है कि प्राइस बहुत बार एक रेंज में ट्रैवल करती है, लेकिन जैसे ही वो रेंज ब्रेक होती है तो उसके बाद हमें मार्केट में बड़े मूवमेंट्स देखने को मिल सकते हैं। तो इस बेसिस पे हम अपनी बाइंग एंड सेलिंग भी कर सकते हैं। ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, एजुकेशन के लिए बता रहा हूँ, ये कोई भी बाई या सेल एडवाइस नहीं है। वैसे भी मैं आपको पास्ट के चार्ट पे चीजें दिखा रहा हूँ। तो आपने अब support & resistance के लेवल को समझ लिया है। तो ये तो हमें तब दिखाई दे रहा है जब मार्केट एक साइडवेज ट्रेंड में घूम रहा है। अब ट्रेंड भी बेसिकली आपके लिए समझना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आप मार्केट को समझना चाहते हैं तो। तो बेसिकली हमें तीन तरह के मार्केट में ट्रेंड देखने को मिलते हैं। एक होता है अप ट्रेंड, दूसरा होता है डाउन ट्रेंड, तीसरा होता है साइडवेज ट्रेंड। तो अगर हम अप ट्रेंड की बात करें तो वहां पर प्राइस मैंने आपको दिखाया कि अप ट्रेंड इस तरीके से है, लेकिन क्या आपने देखा है कि एक स्टॉक की प्राइस बढ़ रही है। आपने कभी ऐसा ना देखा है ना आपको देखने को मिलेगा, और अगर कभी ऐसा देखने को मिल रहा है तो वो बहुत छोटे स्टॉक्स में होता है, जनरली पंप एंड डंप चल रहा होता है, उन स्टॉक से तो दूर ही रहा करें। आपको जनरली दिखाई देगा कि जो स्टॉक की प्राइस है वो कुछ इस तरीके से बढ़ती है, यानी मार्केट का जो ट्रेंड होता है वो इस तरीके का होता है जिसको हम अप ट्रेंड कहते हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है अप ट्रेंड में, आप समझिए। यहां पर प्राइस क्या थी, मान लीजिए प्राइस थी यहां पर दो रुपए, दो रुपए से बढ़ के प्राइस जनरली जाती है चार रुपए पे, फिर चार से नीचे आती है तीन रुपए पे। अब तीन आई ना, इसके बाद प्राइस बढ़ती है, यहाँ पे जाती है पाँच पे, फिर वापस आएगी, आपको दिखाई देगा कि भाई प्राइस आ गई चार पे या साढ़े चार पे, उसके बाद प्राइस बढ़ के जाएगी छः पे, फिर आपको दिखाई देगा पाँच के आसपास आ जाती है, फिर आपको दिखाई देता है कि प्राइस सात पे जाती है। मतलब प्राइस एकदम से दो से सात पे नहीं गई, प्राइस पहले थोड़ा ऊपर गई चार पे, फिर नीचे आई, फिर थोड़ा ऊपर गई, फिर थोड़ा नीचे आई, फिर थोड़ा ऊपर गई, फिर थोड़ा नीचे आई, और इस तरीके से जो प्राइस है वो बढ़ती है। अगर प्राइस गिरती है तो भी वो एकदम से नहीं गिरती है, वो इस तरीके से गिरती है। पहले मान लीजिए प्राइस सात रुपए पे चल रही थी, सात से वो पाँच रुपए पे आई, पाँच से थोड़ा सा बढ़ने की फिर कोशिश की, छह तक चली गई, लेकिन उसके बाद ऊपर नहीं बढ़ पाई, फिर नीचे आई और इस बार चार तक आ गई। चार से उसने फिर बढ़ने की कोशिश की, साढ़े चार तक चली गई, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं बढ़ पाई और तीन रुपए पे आ गई। तो प्राइस बढ़ती भी इस तरीके से है, गिरती भी इस तरीके से है, और कभी हमें दिखाई देता है कि जो प्राइस है वो एक लेवल पे घूम रही है, भैया जीरो से वन जा रही है, फिर वापस जीरो के या जीरो पॉइंट वन के आसपास आ रही है, वन पॉइंट वन तक जा रही है या वन के आसपास आ रही है, यानी एक रेंज में घूम रही है। तो अब अगर हम इस चार्ट को समझें तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी। अगर हम अप ट्रेंड की बात करें तो हमें क्या देखने को मिलता है समझिए। यहाँ पर सबसे पहले ये हमारा है लो पॉइंट, लो से प्राइस बढ़ के गई हाई पे। अब हाई के बाद उसने क्या बनाया, उसने लो बनाया नहीं, उसने अपने पिछले वाले लो से ऊपर लो बनाया, यानी यहाँ पर क्या बनाया उसने, हाइयर लो बनाया। अब इसके बाद उसने क्या बनाया, हाई बनाया, लेकिन पिछले वाले से भी ऊपर हाई बनाया, तो इसको हम कहते हैं हाइयर हाई। तो जब प्राइस अप ट्रेंड में होती है तो वो higher low and higher high की फॉर्मेशन करती है, फिर हाइयर लो बनता है, फिर हाइयर हाई बनता है। तो जब आपको चार्ट में higher highs and higher lows देखने को मिलते हैं तो वो होता है अप ट्रेंड। और जब आपको चार्ट में इसका उल्टा, यानी प्राइस पहले अपने हाई पे थी, फिर लो पे गई, फिर लोअर हाई बनाया, फिर लोअर लो बनाया, फिर लोअर हाई बनाया, फिर लोअर लो बनाया। तो अगर आपको कभी दिखाई देता है कि प्राइस इस तरीके से lower highs and lower lows बना रही है तो यहाँ पर हमें समझ आ जाता है कि ये एक डाउन ट्रेंड है। और इसके बाद अगर हम साइडवेज ट्रेंड की बात करें तो यहाँ पर हमें लो दिखाई दिया, हाई दिखाई दिया, फिर इक्वल लो दिखाई दिया, इक्वल हाई दिखाई दिया। तो ऐसे बराबर के या ऑलमोस्ट बराबर अगर आपको हाइज लोज दिखाई देते हैं तो वो होता है हमारा साइडवेज ट्रेंड। तो अब जब आपने ट्रेंड को समझ लिया है तो यहां पर तो हमें दिखाई दे रहा है कि जो मार्केट है वो साइडवेज ट्रेंड में चल रहा है, थोड़ा ऊपर गया फिर यहां आया, थोड़ा ऊपर गया फिर यहां आया, थोड़ा ऊपर गया यहां आया।
लेकिन हर बार तो मार्केट ऐसा नहीं रहता है, मार्केट तो ऊपर भी जाता है। तो उस टाइम पर हमें कैसे पता चलेगा कि स्टॉक का सपोर्ट क्या है, रेजिस्टेंस क्या है? तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं ट्रेंड लाइंस का, जो भी अगेन हम technical analysis में यूज़ करते हैं। तो मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं कोई। तो अगर मान लीजिए कभी मार्केट गिर रहा है तो मैंने आपको बताया कि वो किस तरीके की फॉर्मेशन करता है, वो लोअर हाइज और लोअर लोज बनाता है। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि स्टॉक ने लोअर हाई बनाया है, यहाँ पर लोअर लो बनाया है, फिर यहाँ पर लोअर हाई बनाया है, यहाँ पर लोअर लो बनाया है, फिर यहाँ पर लोअर हाई बनाया है, यहाँ पर लोअर लो बनाया है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, आप उसका जो लोअर हाई बनाया है उससे लगते हुए एक इस तरीके की लाइन ड्रॉ कर सकते हैं जो कि यहाँ पर आपको चार्ट में दिखाई दे रही है। तो अब यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि मार्केट जो है वो बार-बार इस रेंज में जाने के बाद गिर जा रहा है। तो अगर कभी मार्केट इस रेंज को ब्रेक करता है तो वहां से प्राइस बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो यहां पर हमें दिखाई दे रहा है कि स्टॉक की प्राइस ने यहां पर इस लाइन को ऊपर की तरफ ब्रेक कर दिया है, तो जो उसका एवरेज था उसने उसको ब्रेक करके वो ऊपर चला गया है। तो यहां से प्राइस बढ़ने के चांसेस होते हैं और आपको दिखाई दे रहा है कि उसके बाद प्राइस बढ़ी भी है। अब इसी तरीके से अगर मान लीजिए प्राइस बढ़ रही है और हमें जानना है कि वो नीचे कब आ सकती है, तो यहाँ पर भी हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और वो जो ट्रेंड लाइन होगी वो इस केस में चार्ट के नीचे ड्रॉ की जाएगी, यहाँ पर चार्ट के ऊपर ड्रॉ की जा रही है। और जब मार्केट बढ़ता है तो वहां पर भी मैंने आपको बताया कि मार्केट्स ने सबसे पहले देखिए अपना लो बनाया, लो बनाने के बाद प्राइस बढ़ी और उसने अपना हाई बनाया, उसके बाद प्राइस गिरी, लेकिन जितना पहले गिरी थी उतना नीचे नहीं गिरी और यहाँ पर उसने अपना हाइयर लो बनाया, फिर हाइयर हाई बनाया, फिर हाइयर लो बनाया, फिर हाइयर हाई बनाया, फिर हाइयर लो बनाया। तो इस केस में आप क्या कर सकते हैं, जो भी हमारे हाइयर लोज पॉइंट है आप उससे लगते हुए एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। और उसके बाद मान लीजिए अगर किसी भी जगह पे प्राइस इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आ जाती है तो वहां से प्राइस के गिरने के चांसेस होते हैं। तो इस तरीके से जब मार्केट या तो अप ट्रेंड में है या फिर मार्केट डाउन ट्रेंड में है, हम वहां पर भी support & resistance पता कर सकते हैं। और साइडवेज मार्केट में support & resistance को कैसे पता करना है ये भी मैं आपको बता चुका हूं। तो देखिए अभी तक हमने क्या-क्या समझ लिया है कि ये जो कैंडल्स हैं ये हमें सबसे पहले ग्रीन कैंडल है तो मार्केट बढ़ रहा है, रेड कैंडल है तो मार्केट गिर रहा है, उसका हाई क्या बताता है, लो क्या बताता है, ओपन कहां पर है, क्लोज कहां पर है, ये सब हमने समझा है। इसके बाद हमने समझा कि इन कैंडल्स को अगर हम जोड़ के देखें तो उसके बाद हमें तीन तरह के ट्रेंड देखने को मिलते हैं, एक अप ट्रेंड होता है, एक डाउन ट्रेंड होता है, एक साइडवेज ट्रेंड होता है। इसके साथ साथ हमने समझा कि अगर मार्केट में साइडवेज ट्रेंड है तो वहां पर हमें पता चल रहा है कि मार्केट एक रेंज से ऊपर नहीं गया है जो कि हमारा रेजिस्टेंस है, एक रेंज से नीचे नहीं आया जो कि हमारा सपोर्ट है। और अगर ये रेंज ऊपर की तरफ ब्रेक होती है तो मार्केट के या स्टॉक के बढ़ने के चांसेस होते हैं, अगर रेंज नीचे की तरफ ब्रेक होती है तो स्टॉक के गिरने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा मार्केट हमेशा एक रेंज में नहीं रहता, वो कई बार बढ़ता भी है। तो बढ़ता है तो अप ट्रेंड में बढ़ता है, और अप ट्रेंड में बढ़ता है तो वहां पर हमें higher highs and higher lows की फॉर्मेशन देखने को मिलती है, जिस पर हम एक ट्रेंड लाइन अगर बनाएं तो उसके बाद हम पता कर सकते हैं कि मार्केट कहां से गिर सकता है। और इसी तरीके से जब मार्केट गिर रहा होता है या डाउन ट्रेंड में होता है तो वहां पर अगर हम लोअर हाइज से लगते हुए एक लाइन खींच लें तो हमें पता चल सकता है कि मार्केट कहां से बढ़ सकता है। तो ये बेसिक चीजें हमने समझ ली हैं। तो अब ये कैंडलस्टिक हमें और क्या बता सकती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप Trading या इन्वेस्टमेंट के लिए बेस्ट डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो जिस डीमैट अकाउंट को मैं यूज करता हूं मैंने उसका ही लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। तो देखिए ये जो कैंडल्स है ना, ये कई बार अकेले और कई बार दो तीन कैंडल्स के साथ मिलकर कुछ पैटर्न्स भी बनाती है और ये जो पूरा चार्ट है ये भी कई बार कुछ पैटर्न्स बनाते हैं और उन पैटर्न्स के भी हिस्टोरिकली ऑब्जर्व किया गया है कि कुछ मतलब होते हैं और उसके बाद मार्केट के बढ़ने या गिरने के चांसेस होते हैं। तो बेसिकली हमें चार्ट में दो तरह के पैटर्न्स देखने को मिलते हैं, एक होते हैं चार्ट पैटर्न्स, दूसरे होते हैं कैंडलस्टिक पैटर्न्स। सबसे पहले अगर हम कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर सिंगल कैंडल, डबल कैंडल और ट्रिपल कैंडल के हमें पैटर्न्स देखने को मिलते हैं। कुछ जो पैटर्न्स होते हैं वो चार कैंडल से मिलकर भी बनते हैं। देखिए सारे कैंडलस्टिक पैटर्न्स को इस वीडियो में बताने का कोई सेंस नहीं बनता है और अगर मैं ये करने लग गया तो शायद दो तीन घंटे इसी में निकल जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम कैंडलस्टिक पैटर्न्स के ऊपर कंप्लीट एक वीडियो बना चुके हैं। आपको वो वीडियो भी देखनी है, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, या फिर यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा Neeraj joshi candlestick पैटर्न या कैंडलस्टिक पैटर्न Neeraj joshi और आपको ये वीडियो देखने को मिलेगी। आप इस वीडियो को देख लेना और आपको डिटेल में नॉलेज मिल जाएगी और आप सारे कैंडलस्टिक पैटर्न्स को फ्री में सीख सकते हैं, जो कि लोग पेड कोर्स बना के बेचते हैं। वैसे हम सब कुछ आपको फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उसके लिए वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो फिलहाल मैं आपको थोड़ा सा कैंडलस्टिक पैटर्न्स के कुछ एग्जाम्पल दे देता हूँ। तो देखिए इस तरीके का एक कैंडलस्टिक पैटर्न होता है जिसको हैमर कहा जाता है, जिसमें जो बॉडी होती है वो हथौड़े जैसी होती है कुछ इस तरीके की, और नीचे की जो विक होती है वो बहुत लंबी होती है और ऊपर कुछ खास विक नहीं होती है। तो मार्केट मान लीजिए कभी गिर रहा है और इस तरीके का पैटर्न अगर आपको देखने को मिलता है तो उसके बाद मार्केट के बढ़ने के चांसेस होते हैं। यहाँ पर बहुत शॉर्ट में समझा रहा हूँ, इसके साथ हमें वॉल्यूम का भी यूज करना होता है, वो सब चीज़ें हमने हमारी डिटेल वीडियो में बता रखी है, उसको देख लीजिएगा। इसका जो जस्ट अपोजिट पैटर्न होता है वो होता है हैंगिंग मैन पैटर्न, जिसमें मार्केट मान लीजिए कभी बढ़ रहा है और उसके बाद यहाँ पर आपको एक रेड कलर की कैंडल देखने को मिलती है। वैसे रेड की जगह एक ग्रीन भी हो सकती है, लेकिन अगर इस तरीके की कैंडल आपको देखने को मिलती है और उसके बाद अगली जो कैंडल है वो एक रेड कलर की कैंडल होती है और मार्केट गिरता है, तो यहाँ से मार्केट के गिरने के चांसेस होते हैं। तो ये दो तरह की कैंडल्स मैंने आपको दिखाई। इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इतनी टाइप की कैंडल होती है। जैसे अगर मैं डबल कैंडलस्टिक पैटर्न्स की बात करूं तो यहाँ पर एक बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न होता है, जिसमें मार्केट पहले डाउन ट्रेंड में है, फिर पहली एक छोटी रेड कलर की कैंडल बनती है, उसके बाद एक बड़ी ग्रीन कलर की कैंडल बनती है जो कि रेड कलर की कैंडल के ऊपर ओपन होती है, नीचे क्लोज होती है। और इस कैंडलस्टिक पैटर्न करने के बाद अगर हमें एक ग्रीन कलर की कैंडल देखने को मिलती है तो उसके बाद मार्केट के बढ़ने के चांसेस होते हैं। इसका अपोजिट होता है बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न। और ऐसे इतने सारे पैटर्न्स हैं जो कि हमने हमारी उस कैंडलस्टिक पैटर्न की वीडियो में आपको सिखा रखे हैं, तो आप उसको देख सकते हैं। तो ये होते हैं कैंडलस्टिक पैटर्न्स। अब इसी तरीके से कुछ चार्ट पैटर्न्स भी होते हैं, चलिए उनको भी देखते हैं। तो चार्ट पैटर्न का एक एग्जांपल देखें तो कभी अगर आपको इस तरीके का चार्ट दिखाई देता है जिसमें मार्केट सबसे पहले ऊपर गया, उसने यहां पर अपना हाई बनाया, उसके बाद मार्केट नीचे आया, फिर क्या होता है, मार्केट वापस ऊपर गया, लेकिन जो इससे पहले हाई बनाया था उससे ऊपर जाके उसने अपना हाई बनाया और उसके बाद वापस से मार्केट जितना नीचे आया था उतना ही नीचे आ गया। इसके बाद वापस से मार्केट बढ़ता है, जितना हाई पहले उसने बनाया था उससे नीचे हाई बनाया, यानी ये वाला हाई और ये वाला हाई ऑलमोस्ट बराबर होता है और ये बनाने के बाद मार्केट वापस से नीचे आ गया। तो ऐसे में हमें यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करनी होती है और उसके बाद अगर प्राइस इसके नीचे आ जाती है तो यहाँ से प्राइस गिरने के चांसेस होते हैं। और इसका जस्ट अपोजिट होता है हमारा reverse head and shoulder pattern. यहाँ पर हेड एंड शोल्डर क्यों कहा जा रहा है, माना जा रहा है कि ये एक लेफ्ट शोल्डर है, ये हेड है, ये हमारा राइट शोल्डर है। इसी तरीके से ये inverse head and shoulder pattern है जिसमें मार्केट पहले नीचे आ रहा होता है, फिर एक लेवल पे अपना लो बना के थोड़ा ऊपर जाता है, फिर और नीचे आ जाता है, जो पहले वाला लो था उससे नीचे आ जाता है। मतलब समझ लीजिए उल्टा इंसान खड़ा हो गया है। उसके बाद प्राइस बढ़ती है, जो उसका हाई था लगभग उसी हाई के पास आती है और उसके बाद प्राइस नीचे आती है, जो पहले लो बनाया था उसी लो के आसपास, और इसके बाद जैसे ही ये यहाँ पे ब्रेकआउट देता है उसके बाद प्राइस बढ़ने के चांसेस होते हैं। और ऐसे ही अगर हम चार्ट पैटर्न्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इतने तरह के चार्ट पैटर्न्स हमें मार्केट में देखने को मिलते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न्स हमने इस पीडीएफ में आपको दिखाए हैं। तो इतने तरह के चार्ट पैटर्न्स भी होते हैं जिसको भी आपने समझना है, जिसके लिए यूट्यूब में सर्च कीजिए Neeraj joshi चार्ट पैटर्न और उसके बाद ये वीडियो भी आपने जरूर देखनी है, तभी आप चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे। अब इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो अब वापस से हम चार्ट में आ जाते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स के बारे में बात करते हैं। तो ये सारी चीजें तो आप समझ ही चुके हैं। अब इसके बाद आते हैं इंडिकेटर्स में। तो देखिए हमें इन चार्ट्स में बहुत सारे इंडिकेटर्स लगाने को मिलते हैं जिससे हम बहुत सारी चीजों को सिंप्लीफाई करके समझ सकते हैं। जैसे एक इंडिकेटर होता है सिंपल मूविंग एवरेज, आप एस एम ए लिख के भी सर्च कर सकते हैं, सिंपल मूविंग एवरेज लिख के भी सर्च कर सकते हैं। और इसी से मिलता जुलता एक इंडिकेटर होता है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। तो मैंने सिंपल मूविंग एवरेज लगा दिया है। अब जैसे ही मैं सिंपल मूविंग एवरेज लगाता हूं तो यहां पर हमारे चार्ट में एक लाइन बन चुकी है। देखिए ये जो आपको प्राइस देखने को मिल रही है ये बहुत ऊपर बहुत नीचे जाती है, जबकि ये जो मूविंग एवरेज इंडिकेटर होता है ये हमें सिंप्लीफाइड फॉर्म में प्राइस किस एवरेज से बढ़ रही है, किस एवरेज से गिर रही है, ये बता देती है। तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर हमारा जो चार्ट है इसमें एक लाइन बन गई है। अब इसमें जो मूविंग एवरेज होता है वो भी हम कुछ सेटिंग्स बदलकर यहाँ पर उसको और बेटर कर सकते हैं। जैसे अभी ये 9 पीरियड का मूविंग एवरेज है, यानी पिछली 9 कैंडल का मूविंग एवरेज है। अगर मैं जानना चाहता हूं कि पूरे साल में प्राइस किस एवरेज से बढ़ रही है, तो मोटा-मोटा पूरे साल में आपको 200 Trading डेज देखने को मिलते हैं, तो हमने 200 यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। तो अब आपको दिखाई दे रहा है पूरे साल का जो एवरेज देखें वो हमें दिखाई दे रहा है कि प्राइस भले ही यहाँ पर है, लेकिन पूरे साल का जो एवरेज है वो इस लेवल पे है, यानी प्राइस अभी अपने एवरेज से नीचे है। तो अगर मान लीजिए कभी आपको दिखाई देता है कि प्राइस ने इस लाइन को ऊपर की तरफ ब्रेक कर दिया है और प्राइस अपने एवरेज से ऊपर जाने लगी है, तो यहां से प्राइस के बढ़ने के चांसेस होते हैं।
अगर प्राइस कभी अपने इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आती है तो वहां पे प्राइस के गिरने के चांसेस होते हैं। इसका एग्जांपल सामने ही दिखा देता हूं। देखिए प्राइस अपने एवरेज से नीचे आई है यहाँ पर, तो जैसे ही प्राइस अपने एवरेज से नीचे आई, यानी इसने अपनी लाइन को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया, तो उसके बाद प्राइस गिरने के चांसेस होते हैं। आपको दिखाई दे रहा है कि मार्केट अच्छा खासा गिरा है। और अगर कभी प्राइस अपने इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर चली जाती है तो उसके बाद प्राइस के बढ़ने के चांसेस होते हैं। आप देख सकते हैं कि इस कैंडल में प्राइस ने अपने एवरेज को ब्रेक कर दिया था और उसके बाद प्राइस बढ़ी है। तो ये एक मूविंग एवरेज इंडिकेटर है। इसके अलावा एक आरएसआई इंडिकेटर होता है, उसको भी आप देख सकते हैं। इंडिकेटर्स के ऊपर भी हमने एक वीडियो बना रखी है, इसके लिए आप यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा Neeraj Joshi moving average indicator, Neeraj Joshi RSI indicator, और इन वीडियोस को देखकर आप इन इंडिकेटर्स को भी समझ सकते हैं। और इस तरीके से हम पता कर सकते हैं कि मार्केट किस डायरेक्शन में जा रहा है, मार्केट बढ़ सकता है या फिर गिर सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको technical analysis के बारे में अच्छी खासी नॉलेज हो गई होगी। अब अगर आपको डिटेल में जानना है कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में, चार्ट पैटर्न्स के बारे में, तो उन वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब में सर्च करके उन वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। FREE Demat अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, और अगर आप इस पूरी प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। FREE Demat अकाउंट के लिए ये वाली वीडियो देख लीजिएगा। धन्यवाद।